सो हेलो एवरीवन, ये आज के दिन का दूसरा वीडियो है। पहला वीडियो ये रहा। डेफिनेटली आप इस वीडियो को देख सकते हो। आई बटन पे आपको इस वीडियो का लिंक मिल रहा होगा एंड उसके साथ ही वीडियो के एंड स्क्रीन में आपको इस वीडियो का कार्ड भी मिल जाएगा। स्टार्ट करते हैं वीडियो को। इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं क्लीन साइंस एंड टेक के बारे में, क्लीन साइंस के बारे में बात करेंगे इस वीडियो में। और इस वीडियो में बेसिकली क्या होने वाला है सबसे पहले मैं आपको वो बताता हूँ, ठीक है। तो इस वीडियो में सबसे पहले तो यार आप मार्केट कैप देख लो, ठीक है। मार्केट कैप कितना है, साढ़े चौदह हज़ार करोड़ का मार्केट कैप है। लगभग आप कह सकते हो मिड कैप, लगभग क्या मिड कैप कंपनी ही है। और मिड कैप कंपनी का सीधा मतलब ये निकलता है कि इसमें आप लॉन्ग टर्म में भी जा सकते हो, शॉर्ट टर्म में भी जा सकते हो। बट मैं इस वीडियो में, या फिर आप कह सकते हो मैं पर्सनली मेरे व्यू से मैं इसे as a long term purpose देख रहा हूँ, लॉन्ग टर्म अपॉर्चुनिटी देख रहा हूँ, शॉर्ट टर्म अपॉर्चुनिटी में नहीं देख रहा। तो क्यों देख रहा हूँ, कैसे देख रहा हूँ, मैं आपको बताऊंगा, वीडियो को एंड तक देखना। तो स्टार्ट करते हैं वीडियो को। वीडियो में क्या-क्या बात करने वाला है, वीडियो में बात होगा क्लीन साइंस के टेक्निकल्स के बारे में, क्लीन साइंस के टेक्निकल्स के बारे में बात करेंगे, चार्ट के बारे में बात करेंगे। इसके साथ ही हम बात करेंगे क्लीन साइंस के fundamentals के बारे में थोड़ा सा। तो fundamentals और टेक्निकल्स के बारे में थोड़ा-थोड़ा बात करेंगे। तो आप पूछोगे यार बिजनेस कहाँ गया, ठीक है, आपने तो बोला यार लॉन्ग टर्म के लिए होल्ड करेंगे, तो बिजनेस भी तो हमें समझना होगा। बिल्कुल हाँ, आप सही कह रहे हो, बिजनेस भी जानना ज़रूरी नहीं, बहुत ज़रूरी है। तो सवाल ये आता है कैसे, तो इसके ऊपर मैंने ऑलरेडी एक वीडियो बनाया था, मैं उस वीडियो को ज़रा दिखा देता हूँ आपको। जस्ट अ सेकेंड। काफ़ी पहले आई थिंक एक महीने पहले मैंने इसके ऊपर वीडियो बनाया था और ये देख सकते हो, ठीक है, ये वाला वो वीडियो है, एक महीने पहले मैंने बनाया था, अराउंड 25 मिनट का वीडियो है। इसका लिंक आपको आई बटन पे एंड वीडियो के एंड स्क्रीन में मिल जाएगा। इसमें मैंने बिजनेस fundamentals और टेक्निकल्स दोनों ही काफ़ी डिटेल में बताया हुआ है, लेकिन बिजनेस एंड fundamentals तो आप ज़रूर देखना, टेक्निकल्स तो मैं इस वीडियो में डिटेल में बता ही रहा हूँ, तो ज़रूर से देखना। और एक और चीज़ मैं ये कहूँगा, ऑनेस्टली कहूँगा कि आप कोई और वीडियो मत देखो, अगर मेरा वीडियो भी नहीं देखना, ये वीडियो नहीं देखना है मत देखो, लेकिन कहीं से भी हो अगर आपको बिजनेस पता है देन वेल एंड गुड, अगर आपको नहीं पता तो डेफिनेटली मैं बोलूँगा दूसरा वीडियो, चैनल पे बहुत सारे वीडियोस है, कोई भी वीडियो देख लो, बट ज़रूर से बिजनेस को समझ लेना। ओके, सो बहुत सारी चीज़ें होंगी, स्टार्ट करते हैं वीडियो को, कोई रिकमेंडेशन नहीं है वीडियो में। सबसे पहले चलता है क्वार्टर्स में। अगर आप क्वार्टर्स को कंपेयर करोगे, मतलब 2022 मार्च 22 एंड 23, इन दोनों को कंपेयर करोगे तो सेल्स देख सकते हो 205 से 217 इंक्रीज हुआ है। ऑपरेटिंग प्रॉफिट देख लो इंक्रीज हुआ है। उसके आगे मार्जिन 41 से 48 इंक्रीज हुआ है, अच्छी बात है। उसके आगे प्रॉफिट बिफोर टैक्स यहाँ पे 84 से 108 इंक्रीज हुआ है, बहुत अच्छी बात है। उसके बाद नेट प्रॉफिट 62 से 81 ये भी इंक्रीज हुआ है, काफ़ी अच्छी बात है। तो ओवरऑल मुझे जो क्वार्टरली रिजल्ट का वाई ओ वाई कंपैरिजन है, जो कि सबसे इंपॉर्टेंट होता है, वो मुझे काफ़ी अच्छा लगा।
और अब आगे बढ़ते हैं, चलते हैं profit and loss statement में। तो profit and loss statement में आप देख सकते हो sales, operating profit, profit before tax, net profit. Video को जो है आप थोड़ा पॉज कर लो, पॉज करके देखो, आपको दिखेगा सब कुछ कांस्टेंट है, ठीक है, सब कुछ कांस्टेंट नहीं है, सॉरी, सब कुछ कंसिस्टेंट है। कंसिस्टेंट ग्रोथ आपको सभी में दिखेगा, चाहे वो प्रॉफिट हो या चाहे वो सेल्स हो। मैं एक बार आपको यहाँ पे लेके आना चाहूंगा, कंपाउंडेड सेल्स ग्रोथ आप यहाँ पे देख सकते हो, पाँच साल का और तीन साल का थर्टी वन है और ट्रेलिंग ट्वेल्व मंथ्स का थर्टी सेवन है। सेल्स ग्रोथ मुझे फंटेस्टिक लगा, मतलब बहुत अच्छा सेल्स ग्रोथ है, मुझे काफ़ी अच्छा लगा। प्रॉफिट ग्रोथ भी आप देखोगे तो तीन साल का अट्ठाईस परसेंट, ट्रेलिंग ट्वेल्व मंथ्स का ट्वेंटी नाइन परसेंट, तो प्रॉफिट ग्रोथ भी मुझे अच्छा लगा। एंड स्टॉक प्राइस के बारे में बात करते नहीं है, डबल टिक मतलब बहुत अच्छा लगा, सिंगल टिक मतलब अच्छा लगा। आरओई अगर आप देखोगे तो आरओई देख सकते हो thirty three, thirty six, thirty eight, मतलब फैंटास्टिक, मुझे बहुत बहुत अच्छा लगा, ठीक है। मतलब अगर आप बोलोगे तो sales growth and return on equity मुझे बहुत अच्छा लगा, प्रॉफिट ग्रोथ मुझे अच्छा लगा एंड स्टॉक प्राइस के बारे में बात करते नहीं है। एंड सीधी बात है यार, जिस कंपनी के पास ग्रोथ हो, जो आरओई अच्छा निकाल रही हो, प्रॉफिट उसका कहीं ना कहीं से आ जाएगा, उसका टेंशन नहीं है। लेकिन मेन बात है ग्रोथ, अगर कंपनी के पास ग्रोथ नहीं है तो प्रॉब्लम है, आरओई नहीं है तो प्रॉब्लम है, एंड ये दोनों कंपनी के पास है तो बहुत, बहुत अच्छी बात है। इन्वेस्टर्स में एक चीज मैं डाउट क्लियर करना चाहता हूँ, यहाँ पे आप देख रहे हो 78% एंड अगर आप देखोगे तो इस जून क्वार्टर में इसका जो है दो साल भी हो जाएगा। तो आप अगर सोच रहे हो कि यार इसने तो अभी तक 75 के नीचे नहीं आ, किया है शेयर होल्डिंग प्रमोटर का, तो आ, सही आप सोच रहे हो, दो साल में 75 के नीचे हो जाना चाहिए और इन्होंने नहीं किया है। लेकिन यहाँ पे जो है अगर आप टेक्निकल में जा करके देखोगे, मैं आपको दिखा भी देता हूँ, बाकी जो है shareholding pattern तो बहुत अच्छा है, कोई प्रॉब्लम ही नहीं है मुझे shareholding pattern में। एक बार अगर आप यहाँ देखोगे तो यहाँ पे सब छोटे-छोटे कैंडल्स, एक आपको ये बड़ा कैंडल दिख रहा होगा, ठीक है, एक बड़ा कैंडल दिख रहा होगा, ठीक है। तो ये बड़ा कैंडल जो है इसी दिन जो है सेलिंग हुई थी, प्रोमोटर्स ने सेल किया था एंड उसी दिन किसी ने बाई भी किया था, ठीक है। अगर आप ये वाला देखोगे कैंडल तो यहाँ पे जो है बहुत बाइंग सेलिंग हुई थी, ठीक है। और इस कैंडल से मैं देख करके बता सकता हूँ कि हाँ शेयर होल्डिंग जो है अब 75 के नीचे आ चुका होगा। फिर भी कंफर्मेशन के लिए एक बार डेटा तो देखना होगा। तो देखो यार, आप सिंपल एक काम करना, ठीक है, मैं इस वीडियो में करके नहीं दिखा रहा बट बोल के बता रहा हूँ। आप गूगल पे जाना, गूगल पे जाके सर्च करना क्लीन साइंस, ये नाम लिखना क्लीन साइंस बल्क डील्स या क्लीन साइंस ब्लॉक डील्स। यहाँ पे आप सर्च करोगे तो आपके पास वेबसाइट आ जाएगा, उसको आ, कोई भी वेबसाइट ओपन करना, वहां पे ब्लॉक डील्स लिखे हुए होंगे एक लाइन में, तो आप देखना वहां पे नाम लिखा हुआ होगा, ठीक है। देखो एक होता है नाम, ठीक है, नॉर्मल नाम जैसे हमारा आपका नाम है वैसे ही नाम होगा। एक होगा इंस्टीट्यूशन का नाम जो आपको देख करके समझ में आ जाएगा। तो यहाँ पे अगर आप देखोगे, मुझे आ, मैंने देखा था, मुझे पूरा तो याद नहीं है लेकिन मुझे जितना याद है मैं आपको बता देता हूँ। यहाँ पे जो है आपको आशा अशोक सिकची जो आपको यहाँ पे दिख रहा है इनका नाम, ये नाम ही आपको दिखेगा वहां पे कि इन्होंने जो है अराउंड आठ लाख शेयर्स जो है, आठ लाख या नौ लाख के आसपास इन्होंने आठ लाख अस्सी हजार शेयर्स शायद इन्होंने जो है सेल किए हैं। और उसके साथ आपको एक दो और नाम दिख जाएगा, ठीक है।
वही जो मुझे उतना नाम याद नहीं है, लेकिन हाँ आपको नाम दिख जाएगा। उन्होंने भी आ, कम से कम 11 लाख शेयर्स उन्होंने भी सेल किया है। तो कुल मिलाकर के 18 मतलब 18-19 लाख शेयर्स जो है सेल हुए हैं। तो उसी दिन ट्वेंटी नाइन्थ मई को, तो मेरे हिसाब से जो प्रमोटर उन्होंने होल्डिंग कम कर दिया है, ठीक है। अब ओके आगे बढ़ते हैं। अब आ जाता है टेक्निकल्स पे, fundamentals के बारे में काफ़ी सारी बातें हो गई। तो देखो यार टेक्निकल्स पे अगर आप देखोगे, टेक्निकल्स पे आपको एक चीज़ देखने मिलेगा कि अभी ये जो है काफ़ी डाउन है, ठीक है। अगर आप देखोगे, मैं जूम आउट करता हूँ हल्का सा, और जूम आउट करके आप देखो ये जो है ऑल टाइम हाई से बहुत डाउन है, बहुत डाउन है ऑल टाइम हाई से। एंड अगर ये ऑल टाइम हाई तक ज़्यादा जाता है तो आपका पैसा डबल हो जाएगा, ठीक है। अब मैंने वीडियो में क्या बताया था आप देखो, मैंने वीडियो में ये बताया था कि अगर ये इस बॉक्स को ब्रेक करता है और 50 डेज के मूविंग एवरेज को भी सस्टेन करता है तो फिर यहाँ पे आपको कंफर्मेशन मिल जाएगा कि हाँ ये अब यहाँ से ऊपर जाने वाला है। और अगर ये ऐसा नहीं करता, इसका मतलब ये जो है नीचे जा सकता है या फिर वहीं पे फंस सकता है। तो यहाँ पे हुआ क्या, वही देखो, यहाँ पे इस दिन मैंने वीडियो बनाया था, ठीक है। आप डेट भी चेक करोगे तो कर लेना। ये देखो यहाँ पे जो है थर्ड ऑफ जून का डेट है एंड मैंने जो वीडियो बनाया था आ, मतलब थर्ड ऑफ जून ऑब्वियसली यार देखो अगला है जो फिफ्थ ऑफ जून है, थर्ड थर्ड ऑफ जून जो है वो सैटरडे था, तो मैंने सेकंड ऑफ जून को आ, जो है वो उस डेट के हिसाब से वीडियो बनाया था। तो आ, उस दिन क्या हुआ देखो, उसके बाद क्या हुआ, वो ऊपर गया क्या, क्या फिफ्टी डेज का मूविंग एवरेज ब्रेक हुआ? आप सवाल का आप खुद ही जवाब दे देना। क्या ये बॉक्स ब्रेक हुआ? नहीं। क्या फिफ्टी डेज का मूविंग एवरेज ब्रेक हुआ? नहीं। तो प्राइस क्या हुआ, थोड़ा सा फंसा फिर नीचे आ गया। अब प्राइस जो नीचे आया कहाँ पे आके रुका, इस ब्लू वाले लाइन पे आके रुका। क्या ये ब्लू ब्लू वाला लाइन पहले से बना हुआ था? तो जी हाँ, ये ब्लू वाला लाइन पहले से ही यहाँ पे बना हुआ था, ठीक है, मैंने ऑलरेडी आपको बता रखा था। उसके बाद आगे क्या हुआ, उसके बाद जो है फिर ये थोड़ा सा ऊपर गया, फिर ये नीचे आया, कहाँ पे आया, उसी ब्लू लाइन के थोड़ा आसपास आया, ठीक है। उसके बाद फिर ये ऊपर गया एंड फिर ये नीचे आ रहा है एंड फिर से वही ब्लू लाइन के ही आसपास आ रहा है। तो यहाँ पे सवाल ये आता है कि अब यहाँ सपोर्ट कहाँ से लेगा। देखो टेक्निकली सपोर्ट तो यहाँ से लेना चाहिए, इस ब्लू वाले लाइन से, जो कि one three three zero, one three three zero point three के आसपास का ये जो सपोर्ट है इससे लेना चाहिए। बट मेरे हिसाब से ये इससे थोड़ा ऊपर से ही मुड़ जाएगा, ठीक है। मतलब यहाँ पे हायर हाइस का फॉर्मेशन होगा, तीन हायर हाइस का फॉर्मेशन हो जाएगा और ये इसके थोड़ा ऊपर से ही यहाँ से मुड़ जाएगा मेरे हिसाब से। तो हो सकता है इस ब्लैक वाले लाइन के पास से ही मुड़ जाए। मेरे हिसाब से 1350 के आसपास से ये जो है मुड़ना चाहिए, मतलब 1350, 1348, 1352 इसी के आसपास से ये थोड़ा सा मुड़ना चाहिए। अभी जो इसका प्राइस है वो 1359 के आसपास है, सपोर्ट के जस्ट पास में यह पाँच छः रुपये ऊपर है, तो आपके ऊपर है अब यार पाँच छः रुपये आप एक्स्ट्रा दे सकते हो नहीं दे सकते हो, तो जो भी है। लेकिन हाँ एक बात यह है कि अपने बॉटम के पास ही अवेलेबल है। जिनके मन में ये क्वेश्चन आ रहा है कि भैया आप गलत कह रहे हो, बॉटम जो है वो ये था, ठीक है, तो मैं सही बता रहा हूँ आपको, यहाँ पे कोई भी प्रेडिक्ट नहीं कर सकता कि ये बॉटम है, ठीक है। यहाँ पे मतलब कोई पकड़ नहीं सकता, जब शेयर इस तरह से गिर रहा हो ना तो कोई आइडिया तक नहीं लगा सकता ये बॉटम है। मैं आपको चार्ट को जूम आउट करके भी दिखा रहा हूँ, ये कहीं पे मतलब देखो हम मैं, मैं मैंने आपके जो लाइन बनाया ब्लू लाइन, वो कैसे बनाया, इसको देख करके बनाया, ठीक है।
आ, क्यों बनाया? क्योंकि देखो यार यहाँ से इसके बीच में काफ़ी गैप हो रहा था, तो बीच में इसे फंसना था, तो कहाँ फंसेगा, इसको देख के फंसेगा। तो मैंने लाइन बनाया, ये जो ब्लैक लाइन बनाया क्यों बनाया, इन दोनों को देख करके बनाया, ठीक है। तो उसी तरह से हर लाइन के पीछे का रीजन है। यहाँ पे जो मैंने लाइन बनाया ये कब बनाया, इस पॉइंट बनने के बाद बनाया, ठीक है। तो कोई अगर ये कह रहा है कि मैंने यहाँ पे बाइंग करी है, तो भाई या तो आपने तुक्का मारा होगा या तो आप झूठ कह रहे हो। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। और उसके बाद जो है यहाँ पे आ, सवाल ये आता है कि यहाँ पे अगर ये यहाँ से नीचे ब्रेक हो जाता है, क्योंकि मैंने क्या बताया कि यहाँ से आ, हो सकता है यहीं से मुड़ जाए या थोड़ा सा नीचे आकर के यहाँ से मुड़ जाए या यहाँ से मुड़ जाए। अगर ये ब्रेक कर जाता है तो क्या होगा? तो देखो यार उसके बाद तो यहाँ आएगा फिर, ठीक है, फिर इस इस जगह पे आएगा। मैं आपको लेवल बता दूँ one two two seven point nine five या फिर आप वन टू टू एट ही मान सकते हो, इस लेवल पे आएगा और उसके बाद यहाँ से सपोर्ट ले सकता है। लेकिन अगर आप मुझसे पूछोगे कि आप क्या कर रहे हो, तो मैं कुछ यहीं पे सोच रहा हूँ। क्यों सोच रहा हूँ यहाँ पे, क्यों नहीं सोच रहा? क्योंकि मुझे पर्सनली नहीं लगता है, मुझे पर्सनली ये नहीं लगता है कि ये यहाँ पे आएगा, इतना नीचे आएगा। क्यों? देखो दो सेंटीमेंट है। पहला तो अगर इसे आने का होता तो उसके बाद जो है इतने सारे ये जो करेक्शंस आए, ठीक है, उसी में आ जाता, ये रुकता नहीं फिर बीच में। और सेकंड चीज़ ये एंड सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ वो ये है कि यहाँ पे जो है बुल मार्केट जो है आ चुका है, थोड़ा दिन में और भी सक्रिय हो जाएगा और भी एक्टिव हो जाएगा बुल मार्केट, शेयर्स भागने लगेंगे। एंड उस केस में इतना फॉल मैं एक्सपेक्ट पर्सनली नहीं करता, थोड़ा सा कम ही एक्सपेक्ट करता हूँ। बाकी ठीक है, अगर आ जाता है कोई दिक्कत नहीं है, आ जाएगा तो हम एवरेज डाउन कर लेंगे, ठीक है। तो ठीक है, अब एवरेज डाउन कौन कर सकता है? वही कर सकता है जिसको fundamentals पता हो, जिसको fundamentals पे भरोसा हो, जिसने बिजनेस देखा हो, वही कर सकता है एवरेज डाउन। बाकी तो सब तो डर करके निकल जाएगा, है ना। तो बस यार इसी के साथ एंड करते हैं वीडियो को। बाकी ऊपर मैंने एक दो और लेवल्स बनाए हुए हैं, चाहो तो उन्हें भी देख लेना। और मैं थोड़ा जूम आउट कर देता हूँ तो देख सकते हो अभी काफ़ी नीचे है ये ऑल टाइम हाई से। तो बस यार एंड करते हैं वीडियो को। एंड वीडियो के एंड में मैं आपको एक कंक्लूजन ज़रूर देना चाहता हूँ कि फिलहाल तो थोड़ा सा आप वेट एंड वॉच करो, ठीक है। आप जा भी सकते हो, अभी करंट जहाँ पे है वहाँ पे आप जा भी सकते हो, रिकमेंडेशन नहीं है, लेकिन मैं फिलहाल थोड़ा सा वेट एंड वॉच कर रहा हूँ, ठीक है। देखते हैं थोड़ा सा और अगर नीचे आता है तो। सेकेंड चीज़ वो ये है कि यहाँ पे आपको अगर ये आप, आप अगर ये सोच रहे हो, ठीक है, आप अगर ये सोच रहे हो कि यार मैंने तो अभी भी मेरे पास कुछ नहीं है, क्या मैं फ्रेश बाइंग कर सकता हूँ, तो रिकमेंडेशन नहीं है, बट मेरे हिसाब से यहाँ पे फ्रेश बाइंग हो सकती है, यहाँ पे एवरेजिंग भी हो सकती है, यहाँ पे होल्ड तो ऑब्वियसली करना ही है। और अगर आप बात करो सेलिंग का कि यहाँ पे मैं सेलिंग कर सकता हूँ, तो बिल्कुल आप सेलिंग कर सकते हो, बट मैं यहाँ पे सेलिंग करने का सोचूंगा भी नहीं, ठीक है। रिकमेंडेशन कुछ नहीं है, आपके ऊपर है, आपको जो करना है करो, बट मैं यहाँ पे सेलिंग करने का बिल्कुल भी नहीं सोचूंगा। और बस इसी के साथ एंड करते हैं वीडियो को। और एट the end मैं आपको दो तीन चीज़ बताना चाहूँगा, बहुत इंपॉर्टेंट, इसे जो मिस कर दिया भाई, ठीक है मिस कर दिया कोई बात नहीं, बट हाँ बहुत इंपॉर्टेंट है। पहली बात की रिकमेंडेशन नहीं है। दूसरी बात कि यहाँ पे आप रिस्क को देख करके चलना, ठीक है। ऐसा नहीं है कि भाई आ, मतलब ऐसे ही लगा दिए भाई, जितने पैसे हैं सब लगा देते हैं, घर बेच करके लगा देते हैं, मल्टी बैगर हो जाएगा। रिस्क को देख करके चलना है, मिड कैप कंपनी है बट आपको रिस्क देख करके चलना है। और लॉन्ग टर्म में मैं जा रहा हूँ, बाकी आपके ऊपर है, लॉन्ग टर्म अपॉर्चुनिटी के हिसाब से ही मैंने आपको बताया। तीसरी एंड सबसे इंपॉर्टेंट बात, अगर आपने बिजनेस को इग्नोर किया तो आपको बहुत प्रॉब्लम्स हो सकती है आगे। आगे स्टॉक अगर कुछ भी इलॉजिकल मूवमेंट करेगा, इधर उधर भागेगा, ऊपर नीचे कुछ करेगा, तो आपको समझ में नहीं आएगा क्या करना है। क्यों? क्योंकि आपने fundamentals देखा ही नहीं है, तो आपको समझ में बिल्कुल नहीं आएगा। तो इसी वजह से बिजनेस एंड fundamentals को गलती से भी इग्नोर मत करना, ठीक है। टेक्निकल्स मैंने आपको बता दिए। और एट the end बस इसी के साथ सब्सक्राइब कर देना, लाइक कर देना, शेयर कर देना वीडियो को। जय हिंद एंड thanks for watching.